Hello and welcome to our YouTube channel Rangroot. मैं हूं Miss.Anshima Sharma और आज की इस वीडियो के साथ हम कंटिन्यू कर रहे हैं banking system part two. Banking system का इंट्रोडक्शन ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है, जिसमें RBI के ओरिजिन के बारे में भी डिटेल्स हैं। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरा आपको सजेशन है कि आप पहले वो वीडियो देख लें और फिर इस वीडियो के साथ कंटिन्यू करें। आज की इस वीडियो में हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है मॉनेटरी पॉलिसी ऑफ RBI. तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. Monetary policy. Monetary policy is the process by which the monetary authority of country, generally the central bank, controls the supply of money in the economy by its control over interest rate in order to maintain price stability. क्या होता है कि जब हमारी economy में मनी का जो फ्लो होता है, ठीक है, वो डिसाइड करता है कि हमारी economy में महंगाई होगी, ठीक है, मंदी चलेगी या economy सही सही होगी, राइट। तो ये चीज़ कौन डिसाइड करता है? मनी, मनी का सप्लाई। तो कभी-कभी क्या होता है कि मनी का सप्लाई बढ़ जाता है, ठीक है, और फिर उसके कारण क्या हो जाता है कि महंगाई हो जाती है। और जब मनी का सप्लाई काफ़ी लो हो जाता है तो उसके कारण मंदी आ जाती है। तो ये दोनों ही सिचुएशन economy के लिए फेवरेबल नहीं है। तो ऐसे में RBI क्या करता है कि अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू economy से क्या करता है, पैसे को खींचने की कोशिश करता है, ठीक है, मतलब मनी का जो फ्लो है वो कम कर देता है। और अगर मंदी की सिचुएशन है तो यही फ्लो वो बढ़ा देता है, यानी कि मनी को फिर से economy में इंजेक्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें किस तरह से होती है ये आगे आने वाली स्लाइड्स में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फिर हमारे जो इंडिया है, इंडिया में मॉनेटरी पॉलिसीज़ को कौन रेगुलेट करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, which is the central bank of India. आगे बढ़ते हैं। मॉनेटरी पॉलिसीज़ को समझने के लिए सबसे पहले हमें क्या समझना होगा? Demand and supply. Demand and supply क्या होता है? ये दो मार्केट फोर्सेस हैं जो डिसाइड करती है कि किसी भी कमोडिटी का प्राइस कितना होगा। अब इन्हीं कमोडिटी का प्राइस अगर क्या हो जाता है, ऊपर जाता है, तो क्या हो जाता है, महंगाई हो जाती है, ठीक है। और अगर इन्हीं कमोडिटी का प्राइस लो हो जाता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, आजकल तो बड़ी मंदी चल रही है, ठीक है, है ना। तो अब ये चीज़ें, ये सिचुएशन क्रिएट कैसे होती है? तो सबसे पहले आप इस ग्राफ में देख पा रहे होंगे कि जब डिमांड कहाँ है, डिमांड ये आपका डिमांड कर्व है, ठीक है, ये सप्लाई कर्व को कहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है, इस पॉइंट पे। तो इस पॉइंट पे क्या है, Q one is the quantity demanded, ठीक है, and P one is the price of quantity. ये क्या है, प्राइस इक्विलिब्रियम। प्राइस इक्विलिब्रियम में क्या होता है ना कि जहाँ पे भी सप्लाई कर्व और डिमांड कर्व एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है, उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो भी प्राइस आती है वही कमोडिटी का क्या होता है, प्राइस प्रीवेल करता है। जैसे मान लीजिए ए कोई सेलर है who wants to sell its commodity at rupees ten, ठीक है, और क्या है, सी कोई कंज्यूमर है, ठीक है, जो, अ, इसी कमोडिटी को क्या खरीदना चाहता है एट रुपीज़ टेन। तो यहाँ पे क्या है, इनमें इक्विलिब्रियम है, मतलब इन दोनों में बात बन जाएगी। ए दस रुपये में बेचना चाहता है, सी दस रुपये में खरीदना चाहता है, तो इनके बीच क्या हो गया, इक्विलिब्रियम हो गया, इक्विलिब्रियम का सिचुएशन हो गया। ये जितने में सप्लाई करना चाहता था इसकी भी डिमांड उतने में ही थी, ठीक है। तो इससे क्या हो गया कि दस रुपये कमोडिटी का प्राइस डिसाइड हो गया। तो उसी तरह से क्या होता है, इकोनॉमी में हर कमोडिटीज़ के प्राइजेस क्या होते हैं, डिसाइड किए जाते हैं जब भी मार्केट फोर्सेस डिसाइड करती है प्राइजेस, ठीक है। तो अभी इसी में क्या हो जाता है कि अगर क्वांटिटी का, सॉरी, हाँ जी, डिमांड बढ़ जाता है, कमोडिटी का डिमांड बढ़ जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए पहले डिमांड कितना था क्यू वन और अब ये डिमांड कितना हो चुका है क्यू टू। तो अब ये जो क्यू टू है ना, ये सप्लाई कर्व को कहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है, इस पॉइंट पे, ठीक है। और इस पॉइंट के कॉरेस्पॉन्डिंग अगर हम प्राइस देखें, ठीक है, तो उसकी प्राइस कितनी है, P two, which is greater than P one. तो यानी कि जब जब क्या होता है, डिमांड बढ़ जाती है, ठीक है, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग क्या होता है, प्राइस भी बढ़ जाता है, ठीक है। आपको इसके पीछे के, अ, बहुत ज़्यादा थ्योरी में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि अगर किसी भी कमोडिटी का क्या होता है, डिमांड इंक्रीज़ होता है, तो उससे क्या हो जाता है, प्राइस भी इंक्रीज़ हो जाता है। और इसको याद रखने का एक तरीका बताती हूँ। जैसे कि सपोज़ करिए एक, अ, आपके कॉलेज के बाहर एक चाट वाले की शॉप है, ठीक है, जहाँ पे चार लड़कियाँ आई और उन्होंने चाट खाई, ठीक है। उनको भैया की चाट बहुत अच्छी लगी, उन्होंने अपनी चार और फ्रेंड्स को बता दिया कि भैया तो बड़ी अच्छी चाट बनाते हैं। तो अगले दिन क्या हुआ, आठ लड़कियाँ वहाँ पे आई और चाट खा के चली गई, ठीक है। अभी क्या हुआ, उन आठ को, आठ ने क्या किया, इस चीज़ को और आगे एडवर्टीज़ किया कि भाई, अ, वहाँ पे तो बड़ी अच्छी, अ, चाट पापड़ी मिलती है। तो अब क्या हो रहा है, अब देखिए डे बाय डे क्या होता जा रहा है, डिमांड इंक्रीज हो जा, होती जा रही है चाट पापड़ी की उन भैया के पास, ठीक है। तो अब क्या है, भैया है अकेले, ठीक है, लेकिन अब लड़कियाँ कितनी आती है, पूरे कॉलेज की लड़कियाँ वहाँ पे चाट पापड़ी खाने आती है। तो अभी क्या है कि भैया को ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा, प्लस हो सकता है कि उन्हें अपने साथ एक असिस्टेंट भी रखना पड़े, एक छोटू भी रखना पड़े, ठीक है। तो अभी क्या है कि उस छोटू को एक तो पैसे भी देने और दूसरा जो भी सामान वो लेके आएँगे उसके भी पैसे बढ़ जाएँगे। तो वो क्या करेगा कि चाट पापड़ी के दाम बढ़ा देंगे, ठीक है। देखो पहले चाट पापड़ी की डिमांड बढ़ी और फिर क्या हुआ, कॉन्सिक्वेंटली भैया ने भी क्या किया, उसके प्राइजेस बढ़ा दिए, कमोडिटी के प्राइजेस बढ़ा दिए। तो अभी इन्हीं में से दो लड़कियाँ कहने लग गई कि भैया तो अब महँगे हो गए हैं, ठीक है, है ना, क्योंकि उन्होंने अपने दाम बढ़ा दिए। तो अभी आपको समझ आया कि महँगाई कैसे हुई, मतलब प्राइजेस कैसे बढ़े किसी भी कमोडिटी के, जब उसके लिए डिमांड बढ़ गई, ठीक है। तो ये है आपका कि जब जब क्या होता है डिमांड बढ़ जाती है तब तब क्या होता है कमोडिटी के प्राइजेस भी बढ़ते हैं। तो चलिए ये तो अब आपको समझ आ गया, लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि इसका मॉनेटरी पॉलिसी के इससे क्या लेना देना है। तो अभी क्या होता है कि डिमांड पता भी कब बढ़ती है, ठीक है, जब हमारे पास क्या होती है इनकम ज़्यादा होती है, ठीक है। अब देखो क्वांटिटी बढ़ी, प्राइजेस बढ़े, इन्फ्लेशन आ गया, RBI सोच में है कि इसको कैसे कंट्रोल करूँ। तो RBI ने क्या सोचा कि पहले ज़रा ये तो देखें कि ये डिमांड कैसे बढ़ रही है, ठीक है, क्योंकि प्राइजेस तो अपने आप कंट्रोल में आ जाएँगे अगर डिमांड कम हो जाती है। तो RBI ने क्या सोचता है कि पहले इसका फाइंड आउट करो कि क्यों ये डिमांड बढ़ रही है, ठीक है। तो RBI ने फिगर आउट किया कि जिन लोगों के पास क्या है पैसा ज़्यादा है वो पैसा खर्चते भी ज़्यादा है, और जब वो पैसे ज़्यादा खर्चते हैं तो उसका मतलब क्या है, यानी कि डिमांड ज़्यादा हो रही है। अब जैसे देख लीजिए अगर आपकी पॉकेट में टेन रुपीज़ है ना, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप सोचेंगे नहीं कि आप गुड्डे खरीद सकते हैं पचास वाला, ठीक है, लेकिन अगर आपके पास सौ रुपये है तो आप क्या करेंगे, शायद दो गुड्डे भी खरीद ले, ठीक है। तो अभी क्या है कि जितना आपके पास पैसा ज़्यादा होगा ना उतनी क्या होगी, कमोडिटी के लिए डिमांड बढ़ेगी, और जितना आपके पास पैसा कम होगा आपकी डिमांड भी उतनी ही कम होगी। अब RBI ऐसा तो कर नहीं सकता कि एक साथ ही इकोनॉमी के लोगों को गरीब कर दे, ठीक है, लेकिन अभी RBI ने क्या सोचा कि किसी भी तरह से मुझे इनसे क्या करना है, पैसा तो लेना है, ठीक है। तो अब वो पैसे कैसे लेगा ये चीज़ हम पढ़ेंगे मॉनेटरी पॉलिसी में। तो आगे बढ़ते हैं, मॉनेटरी पॉलिसीज़ के सबसे पहले टूल्स देखते हैं। There are two types of tools. एक तो होता है आपका क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव मेजर्स, दूसरे होते हैं आपके क्वालिटेटिव मेजर्स। क्वांटिटेटिव मेजर्स को ट्रेडिशनल मेजर्स भी कहा जाता है और क्वालिटेटिव मेजर्स को सिलेक्टिव मेजर्स भी कहा जाता है। ये दो तरह के आपके मेजर्स हैं which are taken to control the money flow, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वांटिटेटिव मेजर्स की। तो क्वांटिटेटिव मेजर्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें चार तरह के मेजर्स हैं, open market operation, bank rate policy, cash reserve ratio और स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। तो अब हम क्या करेंगे, वन बाय वन इन चारों ही तरह के जो टूल्स हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं CRR की, यानी कि कैश रिजर्व रेशियो। तो कैश रिजर्व रेशियो क्या है, ये एक मिनिमम अमाउंट है।
ठीक है, जो किसको रखना पड़ता है, जितने भी हमारे कमर्शियल बैंक्स, कमर्शियल बैंक्स कैसे होते हैं, जिन बैंक्स में आम पब्लिक का पैसा पड़ा होता है, जैसे आपके यूको बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, ठीक है, तो ये सारे बैंक्स कैसे हैं, ये आपके कमर्शियल बैंक्स हैं जिनके साथ हम आम लोग क्या करते रहते हैं, इंटरेक्शन होता रहता है, जहाँ पे हम लोग जाके अपना मनी डिपॉजिट करते हैं या फिर अगर हमें लोन की ज़रूरत है तो हम इन बैंक्स में जाके लोन के लिए अप्लाई करते हैं। तो these are called commercial banks, ठीक है। और ये भी क्या करते हैं, मनी लेंडिंग करके और मनी डिपॉजिट रखवा के इसके ही थ्रू क्या करते हैं, अपना प्रॉफिट अर्न करते हैं। अब वो सारी चीज़ें कैसे होती है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि CRR क्या होता है, ये एक अमाउंट है, फिक्स्ड अमाउंट, जो कमर्शियल बैंक्स को होल्ड करना पड़ता है as a reserve with the central bank. अब जो, क्योंकि इसके तो नाम में ही है ना कैश रिजर्व रेशो, तो कैश की फॉर्म में, ठीक है, कुछ एक अमाउंट है जो कमर्शियल बैंक्स को रिजर्व बैंक्स के पास रखना पड़ता है as a reserve, cash reserve ratio. Ratio मतलब कि जो परसेंटेज, जो एक फिक्स्ड परसेंटेज डिसाइड किया जाएगा RBI के द्वारा, वही परसेंटेज क्या होगा, वही अमाउंट क्या होगा, एज अ रिजर्व रखवाया जाएगा RBI के पास, ठीक है। और it is according to the guidelines of the central bank, central bank यानी कि reserve bank of India in case of India, ठीक है। तो इत-, उतना ही अमाउंट क्या करना पड़ेगा, डिपॉजिट में रखना पड़ेगा। अब इसका जो रेट है वो चेंज होता रहता है, मतलब RBI को जब लगेगा कि, अ, मतलब अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, ठीक है, कि मुझे रेट्स बढ़ा देनी चाहिए, तो RBI रेट बढ़ा देगा। और अगर उसे लगता है कि economy is not doing well, ठीक है, और उसे बूस्ट करने के लिए मुझे थोड़ा सा मनी फ्लो बढ़ाना है, तो वो क्या कर देता है, रिजर्व का जो रेट है फिर से चेंज कर देता है, ठीक है। तो अगर आजकल हम प्रेजेंट बात करें, ठीक है, अ, तो आजकल थ्री परसेंट करंट रेट चल रहा है, ठीक है। अभी, अ, अ, आज मैं जुलाई में ये वाला वीडियो बना रही हूँ, तो आज की डेट की अगर मैं बात करूँ तो थ्री परसेंट क्या है इसका करंट रेट है। और अगर हम बात करें कोविड से पहले, ठीक है, क्योंकि, अ, ड्यूरिंग कोविड क्या होता है, आप हम सभी जानते हैं कि सारे कामकाज बंद हो गए थे, ठीक है, बिजनेस ठप हो गया था। और बिजनेस ही क्यों, मतलब सारी एक्टिविटीज़ जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो बंद पड़ गई थी, जिसकी वजह से हमारी जो इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा, अ, डिग्रेड हो गई, मतलब इकोनॉमी में डाउनफॉल आ गया है, ठीक है। तो अभी क्या कर दिया है, अभी करंट जो रेट है कैश रिजर्व रेशो वो है थ्री परसेंट, लेकिन इससे पहले it was four percent, right. तो अब, अ, ये चीज़ें हम अभी आगे, अ, एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में कि किस तरह से CRR हेल्प करता है, इन्फ्लेशन को रिड्यूस करने में या फिर डिफ्लेशन की स्थिति से उभरने में, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि जो ये CRR है ये किस पे कैलकुलेट किया जाता है, तो it is कैल, क्योंकि थ्री परसेंट फोर परसेंट तो सही है, बट ये थ्री परसेंट और फोर परसेंट कैलकुलेट किस पे किया जाएगा, ठीक है। तो it is calculated on N D T L, यानी कि net demand and time liabilities. तो अब net demand and time liabilities क्या होता है? डिमांड एंड टाइम लाइबिलिटीज। अब जो डिपॉजिट्स होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है टर्म डिपॉजिट और एक होता है, अ, डिमांड डिपॉजिट। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे अगर हम बात करें, अ, कुछ एक अकाउंट्स होते हैं जैसे करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, तो इन अकाउंट्स में क्या होता है कि आप किसी भी वक्त जाके अमाउंट डिपॉजिट करवा सकते हैं और किसी भी वक्त जाके आप यहाँ से अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं। तो इस तरह के डिपॉजिट्स को हम क्या बोलते हैं, करंट डिपॉजिट्स, या फिर आप कह सकते हो डिमांड डिपॉजिट्स, ठीक है। मतलब इसमें करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट में जिस तरह की डिपॉजिट्स होती है। और दूसरी डिपॉजिट्स होती है आपकी, जैसे अगर आप एफडी वगैरह की बात कर लो, फिक्स्ड डिपॉजिट्स, तो इसमें क्या होता है कि मान लीजिए पाँच साल के लिए मैंने पाँच लाख रुपयों को एज अ फिक्स डिपॉजिट, अ, जमा करवा दिया बैंक में, ठीक है। तो अभी क्या होगा कि पाँच साल तक एक तो मैं ये अमाउंट विड्रॉ नहीं कर पाऊंगी, ठीक है, प्लस मुझे क्या होता रहेगा, इंटरेस्ट मिलता रहेगा इस पे, ठीक है। तो मैच्योरिटी डेट पे ही मैं क्या कर सकती हूँ, ये अमाउंट विड्रॉ कर सकती हूँ। तो इसे हम कहते हैं टर्म डिपॉजिट, ठीक है, या फिर टाइम डिमांड लाइबिलिटी भी इसको कह सकते हैं आप, ठीक है। तो इनका ये जो टोटल अमाउंट है ना, तो बात क्या है कि जितने भी जो भी डिपॉजिटर्स होंगे, आइदर वो शॉर्ट टर्म, अ, डिपॉजिट है या लॉन्ग टर्म डिपॉजिट है, बैंक को अल्टीमेटली उनका पैसा वापस करना पड़ेगा। और जो पैसा हमें थर्ड पार्टी को वापस देना होता है, ठीक है, मतलब अमानत के तौर पे अगर किसी का, अ, कोई भी प्रॉपर्टी हमने रखी है, ठीक है, तो वो हमारे लिए क्या होती है, लाइबिलिटी होती है। तो वैसे ही हम लोग बैंक्स के पास जाके अपना पैसा उनको देकर तो आते हैं, लेकिन वो बैंक की क्या है, वो इनकम या एसेट नहीं है बैंक का। क्यों? क्योंकि कल दिन को जब हम लोग बैंक से वो पैसा निकलवाने जाएंगे तो बैंक को वो पैसा हमें देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो हमारा पैसा है, ठीक है, डिपॉजिटर का पैसा है, और बैंक के लिए वो क्या है, लाइबिलिटी है। तो जितनी भी टोटल लाइबिलिटी होगी किसकी, बैंक की, ठीक है, नेट डिमांड लाइबिलिटी हो या फिर सॉरी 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 वो डिमांड लाइबिलिटी हो या टाइम लाइबिलिटी हो। डिमांड लाइबिलिटी मतलब कि, अ, जैसे करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट का मनी जो हम किसी भी वक्त विड्रॉ कर सकते हैं, और टाइम लाइबिलिटीज़ जो मतलब हम किसी भी वक्त विड्रॉ नहीं कर सकते, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद ही आप ये अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं। तो इनका जो टोटल है आपका, आपके पास net demand and time liabilities जो आपके पास है उसका फोर परसेंट या थ्री परसेंट या whatever is the cash reserve ratio will be calculated.
तो ये था net demand and time liability. अभी क्या होता है कि जो ये कैश रिजर्व रेशियो है ये कैसे कैलकुलेट किया जाता है, on an average basis during the fortnight, ठीक है। चौदह दिन के टाइम पीरियड पे ये क्या करता है, एवरेज बेसिस पे ये कैलकुलेट किया जाता है। मतलब डेली डेली आपको रिजर्व नहीं कैलकुलेट करने हैं, ठीक है, बल्कि चौदह दिनों के गैप में आपको ये कैलकुलेट करके देखना है, ठीक है। अब हम जानेंगे need to keep cash reserve, कि कैश रिजर्व रखने की ज़रूरत क्या है। तो अभी क्या है, बैंक के पास क्या है, डेली कुछ ना कुछ अमाउंट डिपॉजिट करवाया जा रहा है और डेली कस्टमर आके क्या कर रहे हैं, कोई ना कोई अमाउंट विड्रॉ भी कर रहे हैं, ठीक है। तो कई बार क्या हो सकता है कि आपको कैश की कमी भी हो सकती है, ठीक है। तो ऐसे टाइम के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, कैश रिजर्व होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए ये है हमारे पोपटलाल जी, ठीक है, जो कि जब से नौकरी कर रहे हैं तब से क्या कर रहे हैं, अपने लिए शादी का सपना देख रहे हैं और तभी से पैसे जमा भी कर रहे हैं अपनी शादी के लिए। तो एक दिन अचानक क्या होता है कि इनकी बुआ का इनको फ़ोन आ जाता है और कहती हैं कि आपके लिए तो लड़की देख ली है, ठीक है। तो अभी ये तो क्या हो जाता है, ये तो बड़ा खुश हो जाता है क्योंकि इसका तो एक ही अरमान है कि इसको शादी करनी है, ठीक है। तो अभी ये क्या जाता है, ये बैंक के पास चला जाता है और ये क्या अपनी सारी सेविंग्स विड्रॉ करने के लिए कहता है, ठीक है। लेकिन अभी बैंक के पास क्या है, पूरा दिन भर डिपॉजिट्स तो इतने आए नहीं जितना अमाउंट विड्रॉ हो गया, ठीक है। तो अभी इसके पास हो गई पैसों की कमी। तो बैंक ने क्या किया, बैंक ने रिजर्व बैंक को से कहा कि हमने जो मनी रिजर्व में रखा है आप प्लीज़ हमें वो दे दें, क्योंकि हमारे पास एक ऐसे कस्टमर आए हैं जो अचानक से इतना अमाउंट डिमांड कर रहे हैं जो कि हम पे करने में एबल नहीं हैं। तो उस दौरान क्या किया जाएगा, ये रिजर्व का पैसा यूज़ किया जाएगा बाय the banks. तो ये क्या होता है, ये अनएक्सपेक्टेड सिचुएशंस के लिए रिजर्व किया जाता है कि अगर कल दिन को कोई भी ऐसी अनएक्सपेक्टेड डिमांड आती है, जैसे कि आप की कस्टमर अपना मनी विड्रॉ करते हैं, तो bank should not be unable to pay that amount. क्यों? क्योंकि कस्टमर का पैसा है तो वापस तो देना ही पड़ेगा ना। और बैंक के पास ये कमी किस वजह से आती है, क्योंकि रेगुलरली क्या कर रहा है बैंक, जैसे हम लोगों ने जो पैसा डिपॉजिट करवा के रखा है बैंक ने, बैंक ने वही पैसा आगे क्या करके रखा है, लेंड करके रखा है बोरोवर को, ठीक है। बैंक अपने पैसे, अपने नोट तो छापेगा नहीं लोन में देने के लिए, ठीक है। जो डिपॉजिटर पैसा क्या करता है, बैंक में रखवाता है, वही पैसा बैंक वाले क्या करते हैं, लोन के तौर पे आगे दे देते हैं, ठीक है। तो वैसे ही पोपटलाल का पैसा भी क्या किया हुआ है, बैंक ने आगे मनी लेंड करके रखा है किसी और कस्टमर को, किसी और बोरोवर को, और वहाँ पे पोपटलाल जी आगे अपना मनी विड्रॉ करने के लिए। तो ऐसी सिचुएशन में अब बैंक क्या करेगा, अपना कैश जो रिजर्व में पड़ा है उसे इस्तेमाल करेगा। तो this was the need to keep cash reserve.
ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कि जो कैश रिजर्व है वो एज अ क्रेडिट कंट्रोलर कैसे काम करता है। तो अभी क्या है, हम लोग अगर जाने, ये है बैंक, ठीक है, ये है बोरोवर और ये है सेवर। अभी क्या है, एक बंदे ने पैसा कमाया, ठीक है, और उसने क्या कुछ खर्च कर दिया और कुछ बैंक में जाके डिपॉजिट करवा दिया, ठीक है। तो अब यही जो पैसा है, अब देखो सेवर के पास से तो मनी आ गया बैंक में, ठीक है। अब सेवर क्या करेगा, पैसे खर्च नहीं करेगा कमोडिटी पे, ना उसकी डिमांड बढ़ेगी और ना महँगाई होगी। लेकिन वहीं बोरोवर क्या करेगा, ये पैसा बैंक से ले लेगा। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, इकोनॉमी से पैसा गया, क्योंकि सेवर भी इकोनॉमी में है, बोरोवर भी इकोनॉमी का पार्ट है, तो इकोनॉमी से पैसा गया बैंक में और बैंक ने फिर से इसे क्या कर दिया, छोड़ दिया इकोनॉमी में वापस। तो एक तरह से क्या हुआ कि इकोनॉमी का पैसा इकोनॉमी में ही घूम रहा है, ये कहीं पे होल्ड नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब क्या है कि ऐसे में क्या होगा, डिमांड बढ़ रही है, इन्फ्लेशन हो रहा है, तो ऐसे में अब RBI आ जाता है अपना रोल प्ले करने के लिए, ठीक है। अब RBI क्या करता है, RBI बैंक पे थोड़ी सी रोक लगाने के लिए कि भाई तू अब ज़्यादा पैसा मत छोड़ इकोनॉमी में, क्या करता है, रिजर्व का जो अमाउंट है उसको बढ़ा देता है। सपोज कैश रिजर्व का जो रेशो है that is six percent, तो अगर सेवर ने थाउजेंड रुपीज़ डिपॉजिट करवाए हैं तो क्या करना पड़ेगा, उस थाउजेंड रुपीज़ पे CRR कितना रखना पड़ेगा, सिक्सटी रुपीज़ RBI के पास रखना पड़ेगा बैंक को, और nine hundred and forty rupees ही बैंक क्या कर सकता है, इकोनॉमी में फ्लो कर सकता है, इकोनॉमी में ये पैसा छोड़ सकता है। सपोज RBI को लगता है कि नौ सौ चालीस रुपये is also a big amount, कि मतलब अगर ये इकोनॉमी में घूमेगा तो पैसे और मतलब महँगाई बहुत ज़्यादा हो जाएगी, गुड्स और महँगी हो जाएगी। तो हो सकता है कि अब बैंक क्या करे कि इस छः परसेंट से दस परसेंट कर दे कैश रिजर्व। अब क्या होगा कि इकॉन बैंक वालों को सौ रुपये किसको देने पड़ रहे हैं, RBI को, और अब इसके पास क्या है, सिर्फ नौ सौ रुपये है इकोनॉमी में छोड़ने के लिए। तो यहाँ पे सिंपल सी बात इतनी है कि जितना ज़्यादा क्या होगा, कैश रिजर्व रेशो होगा, उतना ही पैसा RBI क्या कर देगी, कंट्रोल कर देगी, ठीक है। वो पैसा अब क्या हो गया, इकोनॉमी में नहीं घूम रहा है, बल्कि वो क्या हो गया है, होल्ड कर दिया है RBI ने in the form of cash reserve. तो अब पैसा कम जाएगा इकोनॉमी में तो लोगों के हाथ में कम पैसा आएगा, ठीक है। लोगों के हाथ में कम पैसा होगा तो वो खर्च भी कम करेंगे, यानी कि डिमांड कम हो जाएगी और प्राइजेस भी डाउन आ जाएँगे, ठीक है। तो इसे समझने का थोड़ा सा कोशिश कीजिए, ये काफ़ी सिंपल टॉपिक है और साथ ही साथ बहुत इम्पॉर्टेंट भी, ठीक है। तो ये था कैश रिजर्व रेशो। अगर आपको कैश रिजर्व रेशो अच्छे से समझ आ गया है तो I am sure जो आपके बाकी टूल्स भी है उन्हें समझने में आपको दिक्कत नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। Dear money policy and cheap money policy, these are the terms most commonly used in the exams, ठीक है। चीप मनी पॉलिसी क्या होती है और डियर मनी पॉलिसी क्या होती है। तो डियर क्या होता है, इसको ऐसे याद रखिए कि डियर होता है जो बहुत ही हमें प्यारा होता है और उसको ना हम सीने से ऐसे लगा के रखते हैं, राइट। और फिर चीप मनी पॉलिसी, चीप क्या होता है, थोड़ा सा घटिया सा, जैसे कि हाथ का मैल, उसको हम बस धो डालते हैं, ठीक है। तो अभी क्या है कि अगर महंगाई आपकी हो गई है ना ज़्यादा, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप कैश रिजर्व रेशो बढ़ा दिया आपने, ठीक है। मतलब कोई और भी मेथड अगर होगा तो उसमें क्या होगा कि कोई ऐसा मेथड जिससे क्या होगा कि पैसे को आपने क्या कर दिया, कंट्रोल कर दिया, मतलब पैसे को ऐसे खुला नहीं छोड़ देना है या फिर हाथ के मैल की तरह नहीं बहा देना है, ठीक है, उसको। और अब आप ये भी तो देखो, जब महंगाई होती है तो हमें क्या बोला जाता है कि नहीं नहीं क्या हो गया है, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है तो पैसे ज़्यादा खर्च नहीं करने बल्कि बचाने हैं, ठीक है। हम अपने खर्चे कम कर देते हैं, पैसे को अपने पास ज़्यादा रखते हैं, खर्च कम करते हैं। तो ये क्या हो गया, डियर मनी पॉलिसी, जहाँ पे हम पैसा कम खर्च करते हैं। और पैसा हम कब कम खर्च करेंगे, जब हमारे पास पैसा कम होगा। और हमारे पास पैसा कम कब है, जब मनी सर्कुलेट नहीं हो रहा है इकोनॉमी में। और मनी सर्कुलेट कब नहीं होगा इकोनॉमी में, जब RBI ने उसको होल्ड करके रखा है। और RBI कैसे होल्ड करेगा, उसने कैश रिजर्व रेशियो बढ़ा दिया, ठीक है। तो ये हो गया आपका dear money policy. Cheap money policy मतलब आपके लिए अब मनी की ज़्यादा वैल्यू नहीं रहेगी। जिस तरह से आप हाथ का मैल धोते रहते हैं ना, आजकल तो कोरोना भी चल रहा है, ठीक है, दिन में लोग बीस बीस पचास पचास बार हाथ धो रहे हैं, ठीक है, तो बिल्कुल वैसा ही, ठीक है। Sorry, this was just an example, ठीक है। अ, तो वैसे ही क्या होता है कि हम पैसे को भी ऐसे ही उड़ाते हैं। और हम पैसे ज़्यादा कब उड़ाएंगे, जब हमारे पास पैसा ज़्यादा होगा। और हमारे पास पैसा ज़्यादा कब होगा, जब RBI ने खुली छूट दे रखी है कि लो जितना खर्च करना है उतना खर्च करो। और ऐसी छूट हमें कब मिलेगी, जब RBI पैसे अपने पास कम रखता है और इकोनॉमी में ज़्यादा फ्लो करके रखा है, ठीक है। और ऐसा कब होगा, जब CRR आपका डाउन आ जाएगा। मतलब RBI क्या बोलता है कि ठीक है मेरे पास रिजर्व कम रखो, अपना खुद ज़्यादा देखो, मतलब कि खर्च ज़्यादा करो, ठीक है। और जब वो बोलेगा कि मेरे पास ज़्यादा रखो, यानी कि वो होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो this is the difference between dear money policy and cheap money policy. तो dear money policy is adopted during the inflation period, और जो चीप मनी पॉलिसी है वो कब अपनाई जाती है, जब आपका डिफ्लेशन का टाइम होता है, ठीक है। महंगाई में जो जो तरीके अपनाए जाते हैं, मंदी में बिल्कुल उसका उल्टा कर दिया जाता है। जैसे कि महंगाई में अगर CRR बढ़ा दिया तो वैसे ही मंदी में यानी कि डिफ्लेशन के टाइम में यही CRR क्या कर दिया जाता है, डाउन कर दिया जाता है। तो this was about dear money policy and cheap money policy. आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको समझ आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी फीडबैक दें। Thank you so much. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and also do not forget to press the bell icon. Thank you so much.